जर्मनी के सबसे बड़े कोर्ट ने ये कहा कि अगर ईवीएम से वोट पड़ेगा तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा। क्या हम उस दिशा में काम करने जा रहे हैं? बीजेपी हटाओ, लोकतंत्र बचाओ, ईवीएम अपने आप हट जाएगी।
वीडियो को सुना आपने। ईवीएम को लेकर अखिलेश यादव लगातार हमलावर है। वहीं nitish kumar नहीं जाएंगे एनडीए गठबंधन में। सोचिए पिछले सात दिनों से मीडिया किस तरह से nitish kumar को बदनाम कर रही थी। पहले तो वो चाहती थी कि पार्टी में टूट हो, इससे पहले आरसीपी को भड़काया गया था, आरसीपी सिंह से nitish kumar निपट लिए, उसके बाद बीजेपी से गठबंधन खत्म किया, आरजेडी में आ गए। उसके बाद अब खबर आई कि ललन सिंह कहीं दगा तो नहीं देंगे, ये भी खबर मीडिया के जरिए चली, लेकिन इस बार दोनों की एकजुटता बनी हुई। और सवाल यह है कि ललन सिंह सवर्ण समाज से आते हैं, सवर्ण समाज के लोग वोट कितना देते हैं आरजेडी को? तो nitish kumar बिल्कुल क्लिस्टर क्रिस्टल क्लियर हैं कि उनकी पार्टी सोशल जस्टिस, दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसानों के मुद्दे पर चुनाव में जाएगी और जाति जनगणना उनका बड़ा मुद्दा होगा। और बेधड़क एक झटके में उन्होंने ललन सिंह को साइड कर दिया। तो ये सबसे बड़ी खबर है। वहीं दूसरी बड़ी खबर है, सोचिए बीजेपी के एक ब्राह्मण मंत्री का एक ट्वीट आया जो सोशल मीडिया पर तैर रहा है, जिसमें वो कह रहे थे शूद्रों का काम है ब्राह्मण, वैश्य और क्षत्रियों की सेवा करना। मतलब जो आज का एससी एसटी ओबीसी है वो शूद्र है और उसका काम है सेवा करना। इसी तरह से बिंद्रा ने भी एक ट्वीट किया था। तो आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि इस देश में जातिवाद की जड़ें कितनी गहरी है। लेकिन अब तो वो बहुजनों की ताकत है, संविधान की ताकत है और सोशल मीडिया की ताकत है कि हेमंत शर्मा को माफी मांगना पड़ रहा है। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. ये हैं असम के मुख्यमंत्री हेमंता शर्मा। जाति से ब्राह्मण है, जनरल कैटेगरी में आते हैं। ये पिछले दस सालों से, लगभग सात सालों से कांग्रेस बीजेपी में है। पहले ये कांग्रेस में थे। तो सोचिए कांग्रेस वाले सवर्णों का कितना आसान है बीजेपी में आ जाना, और बीजेपी वाले सवर्णों का जो राय है वही सवर्ण कांग्रेस वाले सवर्णों की राय है। इतना ही नहीं, इस देश के जितने सवर्ण हैं जो बाकी दूसरे दलों में हैं, क्या उनकी भी यही राय है? सामाजिक चेतनाओं की अगर बात करें तो इस देश का सवर्ण समाज एक मुश्त वोट करता है बीजेपी को, ये चेतना तो है। लेकिन सोचिए जो बात पहले चोरी छुपे कही जाती थी वो बात अब सरेआम कही जा रही है और ये लोग पकड़े जा रहे हैं। तो हेमंता बिस्वा शर्मा ने एक ट्वीट कर दिया जिसमें लिखा था, उसका हिंदी ट्रांसलेशन तर्जुमा बता रहा हूं, कि शूद्रों का मतलब इस देश के जो एससी एसटी ओबीसी हैं आज के समय में, जिनकी आबादी नब्बे परसेंट है, उनका काम है वैश्य, क्षत्रिय और ब्राह्मणों की सेवा करना।
ये राय है, इसको लेकर सुप्रिया श्रीनेत ने हमला किया है, लेकिन सुप्रिया जी भूल गई, कांग्रेस की प्रवक्ता है कि ये उन्हीं के पार्टी से निकले हुए और लगभग यही राय उनके पार्टी के सवर्णों का भी है इस देश में। तो जातिवाद की जड़ें बहुत गहरी है, बहुजन समाज को अलर्ट रहना पड़ेगा। क्या नेता, क्या अभिनेता, क्या सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, जिसकी भी पूछ उठाओ वो जातिवादी निकलेगा। ये बिंद्रा देखिए, बिंद्रा भी यही बात कह रहा था, आप कल्पना कर सकते हैं। तो ये है इस देश की स्थिति। वहीं अखिलेश यादव ने ईवीएम को लेकर बड़ा सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि आखिर ईवीएम से चुनाव कब तक होगा, और अगर आप विकसित राष्ट्र बनना चाहते हैं तो सीधे सीधे ईवीएम हटाइए। ये सबसे बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर वायरल है। और nitish kumar बगावत नहीं करने जा रहे हैं, वो इंडिया गठबंधन में ही रहेंगे और बीजेपी में नहीं जाएंगे। वहीं मूलक नागर की माने तो अखिलेश यादव नहीं चाहते हैं कि बी इंडिया गठबंधन में बीएसपी आए, म-, mayawati जी आए, ये झूठी खबर है। खुद मूलक नागर ने इस बात को कहा है। mayawati जी ने खुद किस तरह से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि विपक्षी दलों को कोई भी ऐसा बयान नहीं देना चाहिए जिससे कि आपसी भाईचारा कल जरूरत पड़ सकती है। सोचिए, जानबूझकर राम गोपाल यादव के मुंह में माइक लगाया गया था, तब जाकर ये सारा जो विवाद है तो बढ़ा जाता। तो जानबूझकर इस देश की जो मनुवादी मीडिया है वो आपको डराती है। एक खबर आ रही है छतरपुर से, मध्य प्रदेश के छतरपुर से, जहां ओबीसी महासभा के एक युवा कार्यकर्ता के भाई को किस तरह से जबरन उठा के ले गए, किडनैप किया मनुवादियों ने, उन पर हमला किया, उनके हाथ पैर तोड़ दिए हैं, लेकिन पुलिस एफआईआर तक नहीं कर रही है। तो सोचिए बैकवर्ड समाज के लोगों पर भी अब किस तरह से हमला हो रहा है। ये जातिवाद सबको बारी बारी से मारेगा। इस देश के मनुवादी ने कभी सिखों पर हमला किया, आज मुसलमानों को मार रहे हैं, और 2000 साल से इस देश में शूद्र और छूत कहकर एससी एसटी ओबीसी को मार रहे हैं। ये लोग इंसानियत के दुश्मन हैं, इनसे सावधान रहिए। वहीं एक बिहार के वैशाली जिले से अच्छी खबर है, वहां मृत्यु भोज पर रोक लगा दी गई है। तमाम एससी एसटी ओबीसी किसान कम्युनिटी के लोगों ने तय किया है कि वो किसी भी कीमत पर मरने के बाद वाला भोज नहीं करेंगे। तो वो तमाम खबरें जो आज सोशल मीडिया पर वायरल है, मैं चाहता हूं कि एक एक करके बताऊं। ये वो खबरें हैं जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, और मैं इसलिए कहता हूं कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। पहले सूत्रों के हवाले से चैनल वाले चलाते हैं एनडीए के साथ जा सकते हैं नीतीश, फिर खंडन करते हैं एनडीए में नहीं जाएंगे नीतीश। तो ये टीवी अखबार जो है इस देश के बहुजन समाज का दुश्मन है, बहुजन पॉलिटिकल पार्टी का दुश्मन है, बहुजनों के संवैधानिक अधिकार का दुश्मन है।
और शूद्र का कर्म ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य की सेवा करना है। सोचिए, ये हेमंता विश्व शर्मा है, भाजपाई मुख्यमंत्री। कांग्रेस वाले की नींद अब देर से खुली है। चलिए कम से कम अब मुद्दा तो बनाने लगे हैं जातिवाद को। सुप्रिया श्रीनेत अनर्गल बयानबाजी के बेसात बादशाह हेमंता विश्व शर्मा ने कहा, शूद्र का कर्म ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य की सेवा करना। घोर विरोध के बाद हेमंता ने ट्वीट डिलीट कर दिया, लेकिन यही बीजेपी का असली सोच है। जन्म के आधार पर एक मनुष्य को दूसरे से कमतर आंकना भाजपा का चरित्र है। सवाल है कि ये पहले कांग्रेस में थे जीवन भर। <laughs> सोच लीजिए, रामविलास पासवान कभी बीजेपी या कांग्रेस में नहीं गए, गठबंधन में रहे। नीतीश जी गठबंधन में रहे, अठावले तक गठबंधन में है, लेकिन कांग्रेस वाले जब चाहे बीजेपी में, बीजेपी चाहे जब चाहे कांग्रेस में। सवर्ण नेता ओपी राव प्रकाश राजभर गठबंधन में है, निषाद जी गठबंधन में, चिराग पासवान गठबंधन में, उन्होंने पार्टी नहीं छोड़ा है। और भारत को भगवा पाकिस्तान बनाना चाहती है मोदी सरकार। जूलियो रिबेरो पूर्व आईपीएस हैं, इन्होंने एक बड़ा ट्वीट किया है। सोशल मीडिया पर ये लगातार इन्फ्लुएंसर हैं और लिखते रहते हैं। और देवरिया में सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने महर्षि वाल्मीकि के नाम पर एयरपोर्ट बनने का स्वागत किया है। कभी मौका मिले तो वाल्मीकि रामायण पढ़िएगा, उसी में आपको मिलेगा अंगूठा काटा गया था एकलव्य का। छतरपुर में ओबीसी नरेंद्र पटेल पर जानलेवा हमला करने वाले गुंडों को तत्काल प्रभाव से गिरफ्तार कर बड़ी कार्रवाई किया जाए। जिला छतरपुर, विधानसभा छतरपुर, बहुजन समाज के बेटे नरेंद्र पटेल ग्राम गठवेरा के ऊपर जानलेवा हमला करने वाले गुंडों की गिरफ्तारी हो। आरोपी उपेंद्र सिंह बुंदेला, विश्वजीत सिंह बुंदेला, आयुष बुंदेला, भगवान सिंह बुंदेला, सत्येंद्र सिंह बुंदेला, बबली बुंदेला। इस पर एफआईआर भी दर्ज नहीं हुआ हो, हो रहा है। ये सबसे बड़ी खबर है। आज हम लोग इस पर लाइव भी जुड़ेंगे और सवाल है कि इस देश के बहुजनों को कब तक इसी तरह से मारा पीटा जाता रहेगा, ये सबसे बड़ा सवाल। और खासकर ओबीसी के लोग ध्यान से देख लें, आप पर भी हमले हो रहे हैं। आप जातिवाद से बाहर निकलिए और जातिवाद के खिलाफ लड़िए। और अखिलेश यादव का ईवीएम पर बयान वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर विकसित देश बनना चाहते हैं तो विकसित देश की तरफ बैलेट पेपर से चुनाव कराइए। और भारत चीन युद्ध के हीरो रहे मेजर शैतान सिंह की याद में लद्दाख में एक मेमोरियल था, इस मेमोरियल को तोड़ दिया गया है। तो सोचिए, इस खबर को भी सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा तरजीह मिल रही है, जगह मिल रही है। सवाल है कि क्यों तोड़ दिया गया। और राम रहीम पर वीडियो बनाने को लेकर श्याम मीरा सिंह को एक नोटिस आया है, देखते हैं इस सुनवाई में क्या होता है। तो सोचिए, पत्रकारों के लिए बड़ा मुश्किल हो गया है। यूपी में तो एक जगह कट्टा टान दिया, वो भी खबर दिखाऊंगा। और यह है नेताजी पीएम आवास दिलवाने के नाम पर इलाके में ठगी करते थे। बलिया में दो महिलाओं ने डीएम ऑफिस के सामने ही उनके साथ बदला ले लिया।
सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल है। और यह है बिंद्रा, सोचिए यह मोटिवेशनल स्पीकर बिंद्रा है। कुछ दिनों पहले इसकी पत्नी को पीटने के कारण एफआईआर हुई थी। यह भाजपा का पोस्टर बॉय है, मंत्रियों के खास माने जाते हैं। इनका कहना है कि शूद्रों को आगे नहीं बढ़ना चाहिए, सिस्टम ठप हो जाएगा। तो ये भाजपा के भी चहेते हैं। सवाल है कि ये ऐसे लोगों का इलाज क्या है जो गैर संवैधानिक बातें करते हैं, इस देश में जातिवाद फैलाते हैं। और ये है वीडियो सुनिए, यह है अनिरुद्ध यादव, सोशल मीडिया के सच्चे सिपाही। बहुजन समाज को ऐसे लोगों को संसद भेजना चाहिए जो समाज ऐसे लोगों को नहीं पहचानेगा, वो समाज मुख बधिर हो जाएगा। पहले बीजेपी बीजेपी के लोग भी बैलेट पेपर की मांग करते थे, अब सत्ता में आने के बाद क्यों बदल गए? प्रशांत भूषण ने ट्वीट किया है। तो ईवीएम का मुद्दा जो है वो बड़ा मुद्दा होता जा रहा है, जो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल है। और अनिरुद्ध मंडल देखिए अपनी जान जोखिम में डालकर इस सर्दी में, करकराती सर्दी में रात 10 बजे तक वो बहुजन समाज को गांव-गांव जाकर जागरूक कर रहे हैं। और शामली में एक बार फिर से जमकर मारपीट हुई। शामली पालिका की बोर्ड की बैठक में कुछ दिन पहले भी इस तरह की मारपीट की खबरें आई थी। तो यूपी हमेशा खबरों में बना रहता है ज़बरदस्त तरीके से। और ये है लखनऊ का हॉस्पिटल, जहां एक मरीज के मरने के बाद भी तीमारदार से मोटी रकम मांगी जा रही थी। तीमारदार परिजनों का आरोप था मरीज का कि तीन दिनों तक उनको मरे हालत में वेंटिलेटर पर रखा गया और चौदह लाख रुपए लिए गए। अब उनको शव नहीं दिया जा रहा है और पैसे मांगे जा रहे हैं। यह खबर अखबार के दसवें पन्ने पर है। हादसे में हताहतों को भूले भूल अफसरों ने पीए सीएम के लिए अस्पताल में मॉक ड्रिल करा दी। बेचैन लोग यहाँ वहाँ पूछते रहे। सोचिए दस से ज़्यादा लोग एक आग लगने से गाड़ी में बैठ गए। बीजेपी नेता की गाड़ी थी, कहा जा रहा है कि एनओसी नहीं थी गाड़ी की, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। और Pegasus spyware found on journalist phones after Apple alert says Amnesty. तो दो बड़े पत्रकारों का जो फ़ोन जो है टैप हो रहा था, जासूसी हो रही थी, वो खुलासा हो चुका है। The wire के एडिटर है सिद्धार्थ वरदराजन, उनके बारे में खबर आई है। और असम के मुख्यमंत्री ने माफ़ी मांग ली है अपने करतूत पर। तो ये है बहुजन समाज की ताकत का दम, सोशल मीडिया का दम, कि आप अब दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यकों का अपमान करके चुनाव तो राजनीति तो नहीं कर सकते हैं। मीडिया एकमात्र अभेद किला बचा हुआ है जहां मनुवादियों का गढ़ है। यूपी के सहारनपुर में न्यूज कवर करने के पत्रकारों पर दबंग ने तान दी पिस्टल, देखे वीडियो वायरल है। तो सोचिए यूपी में अगर आप पत्रकार हैं तो अपनी सुरक्षा की जिम्मेदारी लीजिए, कौन पिस्टल टान दे। और डॉक्टर मीना दुनिया के दो प्रतिशत वैज्ञानिकों में शामिल है। सोचिए उदयपुर बॉटनी विभाग के assistant professor doctor Mukesh Meena.
आरक्षण ने देश को बर्बाद नहीं आबाद किया है। इसरो में आरक्षण वाले वैज्ञानिक हैं। तो आरक्षण आपको सिर्फ एडमिशन का मौका देता है, पढ़ाई लिखाई आपको करना होता है। तो सोशल मीडिया पर वायरल है जो खबरें, वो मैं आपको लेकर आया हूँ और ये वो तमाम खबरें हैं जो टीवी अखबार आपसे छुपाता है। ये वो खबरें हैं जो आपके लिए ज़रूरी है। और पुजारी पद केवल वेद कर्मकांड हवन यज्ञ वैदिक मंत्र उच्चारण करने का विषय नहीं है, पुजारी पद रोजगार का भी विषय है। देश के सभी मंदिरों में ओबीसी एससी वर्ग के पुजारियों की नियुक्ति होनी चाहिए। भगवान वाल्मीकि के नाम पर एयरपोर्ट का नाम है। लोग मांग कर रहे हैं कि वाल्मीकि समाज मेन पुजारी हो राम मंदिर का। ऐसा लगता है आपको संभव है? ये एक पुजारी का काम एक पेशा भी है और इसमें सभी को, सभी हिंदुओं को तो कम से कम बराबर का मौका दीजिए। देखते हैं ऐसा होता है कि नहीं। मैं इसलिए कह रहा हूँ, हम लोग तो जानते हैं कि हम लोग सीजनल हिंदू हैं, वोट लेने के लिए अधिकार देने की बात आएगी तो हम लोग S C S T O B C हैं। और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के मामले में देर सवेर ही सही यादव अखिलेश यादव ने अपना मुंह खोला है, उन्होंने बोला है और तमाम अपने बहुजन नेताओं को इस मुद्दे पर आगे आना चाहिए ताकि बहुजन समाज के लोगों को न्याय मिले। और समाजवादी पार्टी 80 की तैयारी कर रही है, 80 हराओ 80 जीतो बीजेपी हराओ, अखिलेश यादव का ये नारा है जो सोशल मीडिया पर वायरल है। 80 सीटें हराओ, देश से भाजपा को हटाओ, संविधान बचाओ, लोकतंत्र बचाओ, नारी सम्मान बचाओ। तो अखिलेश यादव लगातार ईवीएम पर भी हमलावर हैं और वो जिस तरह से लगातार सोशल मुद्दा बना रहे हैं, एक बड़ी खबर है। और इजराइल फिलिस्तीन में बड़ा युद्ध है कि लगातार इजराइल के जो सैनिक हैं वो मारे जा रहे हैं और इजराइल चारों तरफ से मुश्किलों में घिर गया। तो सोचिए, टीवी की लगातार कोशिश को nitish kumar ने नाकाम किया है और वो जेडीयू में आरजेडी का गठबंधन चलता रहेगा और इंडिया गठबंधन पर सीट शेयरिंग की बात हो रही है। और छतरपुर में सोचिए किस तरह से एक ओबीसी युवक पर हमला हुआ है, हाथ पैर तोड़ दिए गए हैं, जानलेवा हमला हुआ है। पुलिस ठीक से कार्रवाई नहीं कर रही क्योंकि आरोपी सारे जनरल कैटेगरी के हैं। तो सोचिए इस देश में आज भी एससी एसटी ओबीसी अल्पसंख्यक किसान दोयम दर्जे के नागरिक तो नहीं है। ये सारी समस्याएं तभी दूर होंगी जब डाइवर्सिटी होगा और चपरासी से लेकर चीफ जस्टिस तक और खासकर media, judiciary, college, university, bureaucracy, business में बैठे लोग बोलेंगे, वहाँ और भागीदारी बढ़ेगी। और सबसे बड़ा सवाल है, जब तक आपके पास मीडिया नहीं होगा आपके साथ इस तरह का अत्याचार होता रहेगा और किसी को पता नहीं चलेगा। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।